नमस्कार, आज हम बच्चों की पसंद का पौष्टिक स्वादिष्ट बनाना शेक बनाएँगे। यहाँ पर हमने दो केले लिए हैं, एक कप दूध, चीनी एक चम्मच या स्वाद अनुसार, क्रश किए हुए बादाम, ये ऑप्शनल है, आइस क्यूब्स मिल्क शेक को ठंडा करने के लिए। सबसे पहले हम केले लेंगे, केले को छील देंगे। बनाना शेक सबको ही बहुत पसंद आता है, इसे गर्मियों में ज़रूर ठंडा ठंडा पीना चाहिए। केले के हमने टुकड़े कर दिए हैं। अब हम एक ब्लेंडर लेंगे, उसमें बारीक करे हुए केले के टुकड़े डाल देंगे, चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि केला भी मीठा होता है। इसमें थोड़ा सा दो बड़े चम्मच के करीब दूध डाल देंगे, आइस क्यूब डाल देंगे, बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से मैश हो जाए। केले जो हैं अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें बाकी बचा हुआ दूध भी डाल देंगे। दूध नॉर्मल होना चाहिए। आइस क्यूब्स डाल देंगे, इससे ये बहुत ही ठंडा बनेगा। मिल्क शेक बहुत ही हेल्दी होता है, बच्चों को ज़रूर पीना चाहिए। और इसको अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे। मिल्क शेक बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसे ग्लास में सर्व करते हैं। ये सबको बहुत पसंद आएगा। अब हम इसको और चिल्ड करेंगे, ठंडा करेंगे। क्रश किए हुए बादाम डाल देंगे। मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए, पीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।